नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में Bihar Daroga पीटी 2023 के लिए प्रैक्टिस सेट डिस्कस करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट नंबर दो है। इसका पहले प्रैक्टिस सेट नंबर एक को अपलोड कर दिया गया है, जो नहीं देखे जाके देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा। इस प्रैक्टिस सेट में 100 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है। 100 में से आप कितने प्रश्न सही करते हैं इसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर वीडियो आप सभी को हेल्पफुल लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन।
भारतीय संविधान निम्न में से किसके शोषण के विरुद्ध अधिकार स्वीकृत करता है? बच्चों के, स्त्रियों के और जनजातीय के शोषण के विरुद्ध भारतीय संविधान जो है अधिकार स्वीकृत करता है, जबकि हमारे संविधान में दलित शब्द का उल्लेख नहीं किया गया है। तो एक दो तीन आपके सही हो जाएगा। भारत में अवशिष्ट शक्तियां निहित है, तो किसमें निहित है? तो भारत में जो अवशिष्ट शक्ति है वो केंद्र सरकार में निहित है। निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची के अंतर्गत आता है? इसमें से कौन सा जो विषय है वो आपके संघ सूची के अंतर्गत में आता है? तो आपको ध्यान रखना है कि बीमा जो है संघ सूची के अंतर्गत में आता है। और एक पॉइंट पूछता है जनगणना, ध्यान रखिएगा जनगणना, जो जनगणना है ये भी आपके केंद्र सूची में आता है, ठीक है, संघ सूची में ये आता है। जबकि जो शिक्षा है ये कौन से सूची में आता है? तो शिक्षा आपके समवर्ती सूची में आता है, ठीक है, शिक्षा जो है समवर्ती सूची में आता है। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा प्रशासन पर विधायी नियंत्रण के अंतर्गत नहीं आता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा प्रशासन पर विधायी नियंत्रण के अंतर्गत नहीं आता है। तो देख लीजिए, बजट सत्र आता है, स्थगन प्रस्ताव आता है, जबकि शून्यकाल नहीं आता है, ठीक है, शून्यकाल नहीं आता है। शून्यकाल में जो है केवल लोक महत्व के प्रश्न पूछा जाता है संसद में। किस समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता है? किस समिति में जो है राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता है? तो आपको ध्यान रखना है जो प्राकलन समिति है इसमें केवल लोकसभा के मेंबर होते हैं, जबकि सार्वजनिक उपक्रम समिति, लोक लेखा समिति, इन दोनों में जो है लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर होते हैं। तो इसमें ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
दिए गए विकल्पों में कौन आपके सही है? इसमें से देखिए कौन आपके सही है। सर्वोच्च न्यायालय मूल क्षेत्राधिकार रखता है, सर्वोच्च न्यायालय मूल एवं अपीलीय क्षेत्राधिकार रखता है, ये केवल परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार रखता है। तो ये सारे के सारे पॉइंट आपके सही है, तो इनमें से क्या हो जाएगा? सभी हो जाएगा। निम्न पर विचार कीजिए एवं नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो सही उत्तर का चयन कर लीजिए। राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा, ये पॉइंट आपका ठीक है। शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची में वर्णित है, तो ये आपके गलत है, तीसरी अनुसूची में वर्णित नहीं है। ये जो शपथ है इसका उल्लेख अनुच्छेद 159 में किया गया है। उसके बाद है कि राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या उसकी अनुपस्थिति में ज्येष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष, जो आपके वरिष्ठ न्यायाधीश हैं, उनके समक्ष शपथ या प्रतिज्ञान करेगा, ये भी पॉइंट आपका ठीक है। उसके बाद है कि शपथ या प्रतिज्ञान की प्रक्रिया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 159 में है, तो ये पॉइंट आपका ठीक है। ठीक है, तो इसमें गलत कौन है? केवल आपके दो वाला ऑप्शन गलत है, बाकी एक तीन चार आपके सही है। ठीक है, एक तीन चार आपके सही है, तो देख लीजिए एक तीन चार, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2003 में कौन सी भाषा आठवीं अनुसूची में जोड़ी गई है? तो कौन सी भाषा जोड़ी गई है? संथाली भाषा को जोड़ा गया है 2003 में। ठीक है, संथाली भाषा को। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि 2003 में जो है संथाली के अलावा बोडो और डोगरी को जोड़ा गया था, बोडो और डोगरी को जोड़ा गया था। वर्तमान में कुल कितने भाषा हैं? तो वर्तमान में कुल आपके 22 भा-, भाषा शामिल है आठवीं अनुसूची में। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं उसका संवर्धन करे। यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? यह वर्णित किसमें है? तो अनुच्छेद इक्यावन का में। यह क्या है? मौलिक कर्तव्य है। क्या है? मौलिक कर्तव्य है। ठीक है, नेक्स्ट है कि भारत में नियंत्रक महालेखा परीक्षक पद का सृजन किया गया है, तो कब किया गया है? भारत शासन अधिनियम 1919 के माध्यम से।
प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई? जो प्रोजेक्ट टाइगर है इसकी शुरुआत जो है अप्रैल 1973 में हुआ है। कब हुआ है? अप्रैल 1973 में। प्रोजेक्ट एलिफेंट कब हुआ है? आप सभी लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में। जीव मंडल आरक्षित परिरक्षण क्षेत्र है अनुवांशिक भिन्नता के, वायुमंडलीय संतुलन के, घास स्थल के, कृषि उत्पादन के। तो आपको ध्यान रखना है जीव मंडल आरक्षित परिरक्षण क्षेत्र जो है अनुवांशिक भिन्नता का है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा एक भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना के मिशन में शामिल नहीं है? तो देख लीजिए आपके कौन शामिल नहीं है। नाभिकीय शक्ति ये शामिल नहीं है। सतत कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन ये आपके शामिल है। सौर शक्ति शामिल है। अवशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन ये भी आपके शामिल है, जबकि कौन नहीं शामिल है? तो नाभिकीय शक्ति आपके शामिल नहीं है भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना में, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि टुमोरोज बायोडाइवर्सिटी पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं वंदना शिवा। कौन है? वंदना शिवा। निम्न में से कौन प्राथमिक उपभोक्ता के उदाहरण है? इसमें से कौन जो है प्राथमिक उपभोक्ता के उदाहरण है? तो समझिएगा, जो हिरन है ये आपके प्राथमिक उपभोक्ता का उदाहरण है। केवल जो हिरन है वो आपके प्राथमिक उपभोक्ता का उदाहरण है। हिरन क्या खाता है? तो हिरन जो है आपके घास, पेड़ पौधे के पत्ते आपके खाता है, तो क्या हो जाएगा? प्राथमिक उपभोक्ता हो जाएगा, ठीक है। जबकि बाघ, लोमड़ी ये सारे क्या खाते हैं? मीट खाते हैं। चींटी भी देखिएगा आपको, आपको खा, मीट खाते हुए मिल जाएगी। अपने घर में आप लोग अगर चिकन बनाते होंगे या मछली बनाते होंगे तो देखिएगा उसमें जो है आके खाने लगती है उसको, अगर कहीं गिर जाएगा तो। अप्रैल 2023 में निर्वाचन आयोग द्वारा की गई घोषणा के अनुसार वर्तमान में राष्ट्रीय पार्टी की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में आपके छः राष्ट्रीय पार्टी हैं, इसे वी वी आई मार्क कर लीजिए। कितने हैं वर्तमान में जो है छः राष्ट्रीय पार्टी हैं, ठीक है। पहले कितने थे? पहले आपके आठ थे, अब हो गए हैं छः, ठीक है। ये कौन-कौन पार्टी है इसके बारे में एक बार आप लोग नोट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनता है। तो पहला आपको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, दूसरा भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, तीसरा है बहुजन समाजवादी पार्टी, चौथा है आम आदमी पार्टी, उसके बाद पांचवा है नेशनल पीपुल्स पार्टी, मेघालय की पार्टी है, मेघालय में। उसके बाद है सीपीआई, कौन है? सीपीआईएम, ठीक है, सीपीआईएम, सीपीआई मार्क्सवादी, ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा। भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कोल्लम किस राज्य में है? तो आपको याद रखना है केरल में है। कहाँ पर है? केरल राज्य में है। एक राष्ट्र एक उर्वरक योजना की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो ये प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा किया गया है। कब किया गया है? तो 17 अक्टूबर 2022 को, 17 अक्टूबर 2022 को किया गया है, ठीक है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में भारत का स्थान क्या है? तो इसमें भारत का स्थान आपके तेरहवां है। इसमें भारत का स्थान क्या है? तेरहवां है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि पहला स्थान किसे मिला है? तो अफगानिस्तान को मिला है। किसे मिला है? अफगानिस्तान को मिला है, जहां पर तालिबान का शासन है। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट 2023 द्वारा भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर कितना अनुमानित की गई है? तो कितना अनुमानित किया गया है? 5.9%, 5.9%। विश्व का प्रथम थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट का नाम क्या है? बहुत ही अच्छा सवाल है। विश्व का प्रथम थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट का नाम क्या है? तो उसका नाम है टेरॉन 1। क्या नाम है? टेरॉन 1 आपके रॉकेट का नाम है, ठीक है। साथ ही आपको ध्यान रखना कि इस रॉकेट को जो है कहाँ से छोड़ा गया है? तो अमेरिका के फ्लोरिडा से, अमेरिका के फ्लोरिडा से, ठीक है। किसके द्वारा? नासा के द्वारा। नेक्स्ट है कि भारत में जो है व्यावसायिक तौर पर, व्यावसायिक तौर पर, व्यापारिक तौर पर जो है फाइव जी सेवा लॉन्च करने वाली पहली कंपनी कौन सी है? कंपनी का नाम क्या है? तो एयरटेल कंपनी है। कौन सी कंपनी है? एयरटेल कंपनी है। ये आपके फाइव जी सेवा है, इसकी शुरुआत पहली बार एयरटेल के द्वारा कहाँ किया गया है? तो गुजरात में किया गया है। बाघ गणना रिपोर्ट 2022 के अनुसार 2018 के गणना की तुलना में बाघों की संख्या में कितनी वृद्धि हुई है? तो बाघों की संख्या में जो है 200 का वृद्धि हुआ है। कितना वृद्धि हुआ है? 200 का वृद्धि हुआ है। उनतीस सौ सड़सठ बाघ थे आपके 2018 में, जबकि 2022 में कितने बाघ हैं? तो इकतीस सौ सड़सठ बाघ हैं। अर्जुन पुरस्कार 2022 विजेता ओम प्रकाश मिथरवाल का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध निशानेबाजी से है। असीमा गोल्ड ग्लोब पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब किसे दिया गया है? तो यह दिया गया है ऑस्टिन बटलर को। किसे दिया गया है? ऑस्टिन बटलर को दिया गया है। हाल ही में बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति कौन है? तो मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू हैं। प्रधानमंत्री शेख हसीना हैं। वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन द्वारा मार्च 2023 में जारी आंकड़ों के अनुसार कच्चे इस्पात के उत्पादन में कौन सा देश जो है क्रमशः अग्रणी है? तो सबसे अधिक जो इस्पात का उत्पादन कौन करता है? चीन करता है। कौन करता है? चीन करता है। दूसरा में भारत है, तीसरा में आपके जापान है, तीसरा में आपके जापान है। पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर का आयोजन कहाँ किया गया है? तो उत्तर प्रदेश के वाराणसी में, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ है? उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। बोल्ड कुरुक्षेत्र युद्ध अभ्यास का आयोजन भारत तथा किस देश के मध्य में हुआ है? तो भारत तथा सिंगापुर के मध्य में हुआ है। नेक्स्ट है कि बिहार जाति आधारित गणना 2022 के अनुसार बिहार में किस कोटि की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो बिहार में जो है अत्यंत पिछड़ा कोटि की जनसंख्या सर्वाधिक है, चार करोड़ सत्तर लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ चौदह लोग हैं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में जो है लंपी प्रोवैक टीका को किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? ये लॉन्च किया गया है केंद्रीय कृषि एवं कल्याण मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? तो हाल ही में जो है अजरबैजान और तजाकिस्तान को जो है मलेरिया मुक्त घोषित, मलेरिया मुक्त घोषित किया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने, ठीक है। तो एक और ए और बी हो जाएगा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अजरबैजान और तजाकिस्तान। नेक्स्ट है कि भारत में सोलहवें राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को कुल वैध मतों का कितना प्रतिशत मत प्राप्त हुआ था? तो कुल वैध मतों का जो है चौंसठ पॉइंट जीरो तीन परसेंट आपके सही मत मिला था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो द्रौपदी मुर्मू है इनके खिलाफ कौन खड़े हुआ था? कांग्रेस का प्रत्याशी था, उसका नाम था यशवंत सिन्हा। कौन था? यशवंत सिन्हा, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसे चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? कैटालिन कारिको, इनका संबंध हंगरी से है, जबकि ड्रू बिस्मैन इनका संबंध अमेरिका से है। तो कैटालिन कारिको और बिस्मैन को जो है 2023 का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो ए प्लस बी आपके क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बजट 2023-24 में मनरेगा के लिए कितना राशि आवंटित की गई है? तो आपको ध्यान रखना है कि जो मनरेगा है इसके लिए साठ हज़ार करोड़ रुपये आपके आवंटित किया गया है। भारत सरकार ने किस वर्ष तक देश को टीबी मुक्त करने का लक्ष्य रखा है? तो 2025 तक रखा है, 2025 तक रखा है, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व वन्यजीव दिवस 2023 का थीम क्या है? तो इसका थीम है वन्यजीव संरक्षण के लिए भागीदारी, वन्यजीव संरक्षण के लिए भागीदारी। विश्व वन्यजीव दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो 3 मार्च को मनाया जाता है, 3 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि ऑपरेशन गंगा पुस्तक के लेखक कौन है? तो ऑपरेशन गंगा जो पुस्तक है इसके लेखक हैं तरुण पिथोड़े। कौन है? तरुण पिथोड़े इसके लेखक हैं, ठीक है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे नोट कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि बीसीसीआई द्वारा आयोजित महिला प्रीमियर लीग का खिताब मुंबई इंडियंस ने किसे हराकर जीता है? तो आपको याद रखना है दिल्ली कैपिटल्स को हराकर जीता है। इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो भारत के महाराष्ट्र राज्य में हुआ था। कुल 5 टीमें आपके इसमें भाग ली थी। विजेता कौन है? तो मुंबई इंडियंस है, जबकि उप विजेता कौन है? दिल्ली कैपिटल्स है, ठीक है। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो कहाँ पर किया जाएगा? इसमें आपको ध्यान रखना है कि ये भारत में होगा। कहाँ पर होगा? भारत में होगा, ऑप्शन में नहीं है। कहाँ पर होगा? भारत में होगा। तो इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं।
क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना कब की गई है? तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना 2 अक्टूबर 1975 को किया गया है। 2 अक्टूबर 1975 को किया गया है। निम्नलिखित में से कौन जो है अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है? तो इसमें जो है निगम कर और उपहार कर आपके ये डायरेक्ट कर हैं, जबकि सेवा कर अप्रत्यक्ष कर है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि सीमा शुल्क, बिक्री कर, जीएसटी ये सारे क्या हैं? तो अप्रत्यक्ष कर हैं। छोटे व्यापारियों के लिए एक मुश्त आयकर योजना की सिफारिश किस समिति ने की थी? उस समिति का नाम क्या है? तो चेलैया समिति उसका नाम है। चेलैया समिति उसका नाम है, ठीक है। जो चेलैया समिति है इसका गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में। नकदी लेन देन सिद्धांत किसने दिया था? तो नकदी लेन देन सिद्धांत जो है फिशर ने दिया था। किसने दिया था? फिशर ने दिया था। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य कृषि को उद्योग का दर्जा देने वाला पहला राज्य है? कृषि को जो है उद्योग का दर्जा देने वाला पहला राज्य कौन है? तो महाराष्ट्र है। ये कब दिया था? उन्नीस सौ संतानवे में दिया था। कब दिया था? उन्नीस सौ संतानवे में दिया था। अशोक के किस शिलालेख में आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है? तो अशोक के जो है छठी शिलालेख में जो है आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है। सैंधव सभ्यता के प्रमुख स्थल आलमगीरपुर किस नदी के किनारे स्थित है? तो आपको ध्यान रखना है जो आलमगीरपुर है उत्तर प्रदेश में स्थित है। किस नदी किनारे स्थित है? तो हिंडन नदी किनारे स्थित है। किस ब्राह्मण में गांधार, पांचाल आदि के राजाओं का उल्लेख मिलता है? तो शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। देवपाड़ा अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो इसका संबंध जो है विजय सेन से। किससे संबंध है? विजय सेन से इसका संबंध है। और आपको याद रखना है जो विजय सेन है ये बंगाल का शासक था। अलाउद्दीन खिलजी के समय भूराजस्व की दर उपज का कितना प्रतिशत था? तो उपज का पचास परसेंट था। कितना था? उपज का पचास परसेंट, तो वन बाई टू था। कितना था? वन बाई टू था। ठीक है। नेक्स्ट है कि किसने जो है वेद मार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि धारण की थी? तो किसके द्वारा धारण किया गया था? तो बुक्का एक के द्वारा धारण किया गया था। औरंगजेब द्वारा जजिया कर को पुनः किस वर्ष लागू किया गया था? तो औरंगजेब द्वारा जो है जजिया कर को पुनः जो है सिक्सटी सेवेंटी नाइन में लागू किया गया था। बंगाल में द्वैध शासन व्यवस्था की शुरुआत किसने की है? तो रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा। जो रॉबर्ट क्लाइव है इसका कार्यकाल कब से कब तक रहता है? सत्रह सौ सत्तावन से साठ और सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ, ठीक है। नेक्स्ट है कि सहायक संधि को स्वीकार करने वाले राज्यों का क्रम क्या है? तो जो आपके सहायक संधि है वेलेजली का, सबसे पहले कौन स्वीकार करता है इसे? तो हैदराबाद। कब करता है? सत्रह सौ अंठानवे में, सत्रह सौ अंठानवे में। उसके बाद कौन करता है? मैसूर करता है। कब करता है? तो मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे में। और इसके बाद है तंजौर, ये कब करता है? सत्रह सौ निन्यानवे में भी करता है। उसके बाद अवध, ध्यान रखिएगा अवध, अवध जो है कब करता है? तो अठारह सौ एक में करता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहाया विद्रोह का संबंध किस राज्य से है? जो पहाया विद्रोह है इसका संबंध बिहार एवं झारखंड से है। अठारह सौ सत्तावन के क्रांति को किस ब्रिटिश नायक ने इलाहाबाद में दबाया था? तो जो इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुआ था, पूरे भारत में ही हुआ था, लगभग पूरे नॉर्थ इंडिया में, तो इलाहाबाद में किसने दबाया था? तो कर्नल नील ने दबाया था, कर्नल नील ने दबाया था, ठीक है। यहाँ पर जो आपके पहाया विद्रोह है ये कब हुआ था? तो सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था, सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था। किसके नेतृत्व में हुआ था? तो तिलका मांझी के नेतृत्व में हुआ था। आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया है सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। कब किया गया है? उन्नीस सौ तैंतालीस में। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक महात्मा गांधी द्वारा नहीं लिखी गई है? इसमें कौन सी पुस्तक जो है महात्मा गांधी जी के द्वारा नहीं लिखा गया है? तो देखिएगा यंग इंडिया, हरिजन और हिंद स्वराज लिखा गया है, जबकि मेरी कहानी जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट है कि किस अधिवेशन में प्रथम भारतीय महिला ने कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो इकतालीसवां अधिवेशन में। कब हुआ था? उन्नीस सौ पच्चीस में। कहाँ पर हुआ था? कानपुर में हुआ था। नाम क्या है? सरोजनी नायडू। क्या नाम है? सरोजनी नायडू नाम है, ठीक है, इतना आपको ध्यान में रखना है। उन्नीस सौ सत्रह में एनी बेसेंट के नेतृत्व में हुआ था कोलकाता में।
प्रथम महिला थी, ठीक है। अब प्रथम भारतीय हो जाएगा तो सरोजिनी नायडू। समानता, स्वतंत्रता एवं बंधुत्व किस क्रांति का प्रमुख नारा था? समानता, स्वतंत्रता एवं बंधुत्व किस क्रांति का जो है ये नारा था? तो आपको याद रखना कि फ्रांस की क्रांति का नारा था। फ्रांस में क्रांति कब हुआ था? सत्रह सौ नवासी में। निम्नलिखित में से किन दो भौतिक राशियों की इकाई एक ही है? दो भौतिक राशियों की इकाई एक ही है तो बल और भार का, बल और भार का, ठीक है। नेक्स्ट है कि एनीमोमीटर उपकरण का प्रयोग खाली स्थान को मापने में किया जाता है, तो किसे मापने में किया जाता है? वायु की गति मापने में किया जाता है एनीमोमीटर का इस्तेमाल। निम्नलिखित में से कौन सही समीकरण को दर्शाता है? इसमें कौन जो आपके सही समीकरण को दर्शाता है? तो यहाँ पर समझिएगा, यांत्रिक ऊर्जा माइनस गतिज ऊर्जा बराबर स्थितिज ऊर्जा, तो आपके पहला आपके ठीक हो जाएगा। बर्नौली का प्रमेय जिसके संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है, बर्नौली का प्रमेय किसके, जिसके बोल दिया गया, किसके संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है? तो आपको ध्यान रखना है ऊर्जा के संरक्षण के सिद्धांत पर आपके आधारित है बर्नौली का प्रमेय, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसकी भिन्नता के कारण संपीड़न और विरलन उत्पन्न होते हैं? किसके संपीड़न के कारण? तो हवा के दबाव के कारण, तो बी इसका राइट आंसर होगा। आभासी और सीधी छवि के लिए दर्पण का आवर्धन होना चाहिए, कैसा होना चाहिए? तो धनात्मक। कैसा होना चाहिए? धनात्मक होना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा परमाणु के बारे में सत्य नहीं है? इसमें से कौन जो है परमाणु के बारे में सही नहीं है? तो देख लीजिए, दो तत्वों के परमाणु समान होते हैं, ये आपके गलत है। परमाणु का आकार बहुत छोटा होता है, एक तत्व के परमाणु सभी अवस्थाओं में समान होते हैं, तो इसमें गलत कौन हो जाएगा? दो तत्वों के परमाणु समान होते हैं, ये आपके गलत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि धातु के पतली तार के रूप में ढालने की विशेषता क्या कहलाती है? तो क्या कहलाती है? तनता कहलाती है। क्या कहलाती है? तनता कहलाती है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि अगर आप एक ग्राम सोना लेते हैं तो इसकी तनता कितना किलोमीटर होगा? तो इसकी तनता जो है लगभग दो किलोमीटर है, मात्र एक ग्राम सोने की, ठीक है।
नेक्स्ट है कि जल शोधन में कौन से प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है? तो जल शोधन में जो है विपरीत परासरण प्रक्रिया का इस्तेमाल किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा क्षारीय विलयन नहीं है? इसमें से कौन जो है आपके क्षारीय विलयन नहीं है? तो देख लीजिए, calcium hydroxide, sodium hydroxide, magnesium hydroxide, ये तीनों है, जबकि एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड नहीं है। निम्नलिखित में से इसका डी होगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा नीले लिटमस को लाल कर देगा? तो कौन जो है नीले लिटमस को लाल कर देगा? तो सिरका जो है नीले लिटमस को क्या कर देगा? लाल कर देगा। उसके बाद आपके ये तत्व दिया गया है, को समानता किस नाम से जाना जाता है? इस सारे तत्व को जो है किस नाम से जाना जाता है? तो आपको याद रखना कि हेलोजन के नाम से जाना जाता है। अमोनिया का व्यावसायिक निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? जो अमोनिया है इसका व्यावसायिक निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? तो हैबर प्रक्रिया से होता है। किससे होता है? हैबर प्रक्रिया के द्वारा होता है। माइक्रोलॉजी का अध्ययन निम्न में से किससे संबंधित है? जो माइक्रोलॉजी है इसका अध्ययन किससे संबंधित है? तो कवक से इसका संबंध है, ठीक है, कवक से इससे, कवक से इसका संबंध है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिका में अधिक मात्रा में पाए जाने वाला अणु है? बहुत ही अच्छा सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक, एक कोशिका में अधिक मात्रा में पाए जाने वाला अणु है? तो कौन है? जल। कौन है? जल, ठीक है। पौधे में लचीलापन किस ऊतक के कारण होता है? पौधे में जो लचीलापन है किस ऊतक के कारण होता है? तो आपको याद रखना है कॉलेनकाइमा के कारण होता है। किसके कारण? कॉलेनकाइमा के कारण होता है। मनुष्यों में पुरुषों के यौन गुणसूत्रों में कौन सा समूह होता है? मनुष्यों में जो है पुरुषों के यौन गुणसूत्रों में कौन सा समूह होता है? तो आपको ध्यान रखना है जो पुरुष है उसमें एक्स और वाई दोनों होता है, जबकि महिला में केवल और केवल एक्स एक्स होता है। अमीबा में प्रजनन कैसे होता है? जो अमीबा है इसमें प्रजनन कैसे होता है? तो आपको याद रखना है द्विखंडन के द्वारा होता है। कैसे होता है? द्विखंडन के द्वारा होता है। निम्नलिखित में से कौन जो है परिसंचरण तंत्र का अंग नहीं है? इसमें से कौन जो है परिसंचरण तंत्र का अंग नहीं है? तो रक्त तो है, हृदय भी है, धमनियां भी है, जबकि बड़ी आंत नहीं है, बड़ी आंत नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित में से किन पौधे की, किन पौधे को जड़, तना और पत्तियों में विभेदित नहीं किया जा सकता है। तो किसे आपके विभेदित नहीं किया जा सकता है? तो आपको याद रखना है कि स्पायरोगायरा को जो है, स्पायरोगायरा को जो है जड़, तना और पत्तियों में विभेद, पत्तियों में विभाजित आपके नहीं किया जा सकता है। फिर से बोलते हैं, स्पायरोगायरा को जो है जड़, तना और पत्तियों में विभाजित नहीं किया जा सकता है। उसके बाद है कि सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है। जलप्रपात है और आपके राज्य है। दूध सागर जलप्रपात कहाँ है? आप सभी को पता है कहाँ है, गोवा में। कहाँ पर है? गोवा में है। उसके बाद है कि बरकाना जलप्रपात ये कहाँ पर है? ये आपके कर्नाटक में है। उसके बाद है दुदुमा जलप्रपात ये कहाँ पर है? उड़ीसा में है। किलियूर ये कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा चार तीन दो एक, ठीक है। नेक्स्ट है कि माउंट थुलियर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का एक महत्वपूर्ण पर्वत शिखर है, ये कहाँ अवस्थित है? ये आपके कहाँ अवस्थित है? तो आपको याद रखना है कि ग्रेट निकोबार में अवस्थित है। कहाँ पर है? ग्रेट निकोबार में अवस्थित है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि अंडमान निकोबार का जो है सबसे ऊंचा चोटी कौन है? तो सैंडल पीक है। कौन है? सैंडल पीक है, सैंडल पीक है। इसकी ऊंचाई कितना है? तो 738 मीटर है। जबकि जो माउंट थुलियर है इसकी ऊंचाई कितना है? तो 642 मीटर है, 642 मीटर है, ठीक है। नेक्स्ट है कि सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है, तो सम्मिलित कर लीजिएगा। भौगोलिक लक्षण और भौगोलिक प्रक्रिया का, भौगोलिक प्रक्रिया का प्रकार, ठीक है। तो पहला है सर्क, पहला है सर्क, इसका प्रकार है हिमनद के अपर्दनी लक्षण। क्या है? सर्क जो है हिमनद के अपर्दनी लक्षण है। यारडांग ये क्या है? तो वायु के अपर्दनी लक्षण है। वरखान, वरखान जो है वायु के निक्षेपण लक्षण है। ड्रमलिन हिमनद के निक्षेपण का लक्षण है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चार एक तीन दो, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि प्रतिचक्रवात की विशेषता होती है। जो प्रतिचक्रवात है इसकी विशेषता क्या होता है? तो स्वच्छ आसमान होता है, आसमान क्या होता है? साफ होता है। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी एक जो है पंचनद में सम्मिलित नहीं है? पंचनद में कौन आपके सम्मिलित नहीं है? तो इसमें देखिएगा झेलम, सतलज, ब्यास सम्मिलित है, जबकि सिंधु नदी आपके सम्मिलित नहीं है। सिंधु नदी आपके सम्मिलित नहीं है पंच नदी में।
निम्नलिखित स्थानों में से कौन एक जो है लौह अयस्क खनन क्षेत्र नहीं है? इसमें से कौन जो आपके एक लौह अयस्क खनन क्षेत्र नहीं है? तो मजाल खंड जो है ये आपके नहीं है। जो मजाल खंड है ये कहाँ स्थित है? तो आपको ध्यान रखना जो मजाल खंड है ये आपके मध्य प्रदेश में स्थित है और किस लिए फेमस है? तो तांबा उत्पादन के लिए फेमस है। जबकि बैलाडीला, अनंतपुर और मयूरभंज ये सारे के सारे आपके लौह अयस्क खनन क्षेत्र में आपके आता है। ये जान लीजिएगा कि जो बैलाडीला है ये किस राज्य में? छत्तीसगढ़ में है। अनंतपुर ये आपके आंध्र प्रदेश में है। मयूरभंज झारखंड सॉरी मयूरभंज कहाँ पर है? उड़ीसा में। कहाँ पर है? उड़ीसा में है। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में जनसंख्या का घनत्व आपके न्यूनतम है? तो जो आपके ऑप्शन दिया गया है इसमें हो जाएगा मिजोरम। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि भारत में जो है सबसे कम जनसंख्या घनत्व कहाँ पर है? तो अरुणाचल प्रदेश में है। अरुणाचल प्रदेश में कितना है? तो प्रति वर्ग किलोमीटर आपके सत्रह है। जबकि मिजोरम में कितना है? तो मिजोरम में आपके बावन है। सिक्किम में छियासी है, जबकि नागालैंड है यहाँ पर एक सौ उन्नीस है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सत्य है? इसमें से देख लीजिए कौन सा कथन आपके सही है। तो इसमें आपको ध्यान रखना है जो सही है, ब्रिकफील्ड ऑस्ट्रेलिया में चलने वाली गर्म एवं शुष्क हवा है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि है वेंगुला प्रशांत महासागर की एक ठंडी जलधारा है, तो ये आपको ध्यान रखना है प्रशांत महासागर में नहीं चलती है, तो यह कहाँ पर चलती है? ये आपके अटलांटिक महासागर में चलने वाली एक ठंडी जलधारा है, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो यहाँ पर लिखा गया है कि सिमुक अरब रेगिस्तान में बहने वाली एक ठंडी हवा है, तो आपको ध्यान रखना है कि सिमुक जो है अरब रेगिस्तान में बहने वाली एक गर्म एवं शुष्क हवा है, ठीक है, ठंडी नहीं है। तो डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है कि कन्याकुमारी से कृष्णा डेल्टा तक के तट को किस नाम से जाना जाता है? तो कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। रोहिला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है रोहिला राष्ट्रीय उद्यान। निम्न में से कौन व्यक्ति स्टील मैन ऑफ इंडिया के रूप में विख्यात थे? तो कौन विख्यात थे? जमशेद जी ईरानी। कौन विख्यात थे? जमशेद जी ईरानी। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि निम्न में से किस कंपनी को महारत्न कंपनी का दर्जा प्राप्त नहीं है? इसमें से किस कंपनी को जो है महारत्न कंपनी को दर्जा प्राप्त नहीं है? तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स इंडिया लिमिटेड को जो है महारत्न कंपनी का दर्जा प्राप्त नहीं है, जबकि Coal India Limited, Power Finance Corporation, GAIL India Limited आपकी महारत्न कंपनी है। मंकी पॉक्स नामक बीमारी को विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा क्या नाम दिया गया है? तो इसे नाम दिया गया है एम पॉक्स। क्या नाम दिया गया है? एम पॉक्स इसे नाम दिया गया है। दलखाई नृत्य किस राज्य का एक लोक नृत्य है? जो आपके दलखाई नृत्य है उड़ीसा का एक आपके लोक नृत्य है। नेक्स्ट है कि भारतीय वायुसेना के लिए राफेल विमान किस देश से खरीदे गए हैं? तो भारतीय वायुसेना के लिए जो राफेल विमान है ये खरीदा गया है फ्रांस से। ठीक है, किससे खरीदा गया है? फ्रांस से खरीदा गया है। कितना विमान? तो 36 राफेल विमान खरीदा गया है। किस कंपनी से? तो डसाल्ट एविएशन कंपनी से। ठीक है, डसाल्ट एविएशन कंपनी से। उसके बाद ये रीजनिंग है, इसे आप लोग बना लीजिएगा। इसका आंसर आपके 9 होगा। उसके बाद है 97, इसका आंसर क्या आएगा? तो 16 12 8। उसके बाद आपका है अंठानवे, अंठानवे का क्या आएगा? तो आपके आएगा बाईस सौ तिरपन, निन्यानवे। इसका आएगा, इसका जो आपका है निन्यानवे, निन्यानवे कहाँ गया? ये आपके निन्यानवे है, 9 किलोमीटर आएगा। और जो 100 है इसका आपके 32 आएगा। ठीक है, तो टोटल आपके 100 प्रश्न को डिस्कस किया गया है। 100 में से आप सभी लोग कितने प्रश्न को सही किए हैं उसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Thank you.